मथुरा थाना गोवर्धन पुलिस ने अपने प्रेमी की हत्या करने वाली प्रेमिका को गिरफ्तार किया। 16 दिसंबर की सुबह पुलिस को सूचना मिली थी कि गोवर्धन के बस स्टैंड पर स्थित उर्मिला सेवा सदन के कमरा नंबर तीन में शव पड़ा हुआ है। उसके साथ आई महिला फरार है। सूचना के आधार पर पुलिस ने मौके पर पहुंचकर शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेजा और पुलिस घटना की जांच में जुट गई। वहीं पुलिस उर्मिला सेवा सदन में महिला द्वारा दिए गए आधार कार्ड के आधार पर महिला की तलाश में जुट गई थी।
हम आपको बता दें कि 15 दिसंबर को एक महिला और पुरुष ने थाना गोवर्धन के बस स्टैंड पर स्थित उर्मिला सेवा सदन में रूम बुक किया था और दोनों लोगों ने अपने आधार कार्ड जमा कराए थे। प्रेमवती के पति की करीब चार वर्ष पूर्व बीमारी के चलते मौत हो गई थी। पति की मौत के कुछ दिन बाद से ही गांव के ही रहने वाले हारून और प्रेमवती दोनों के बीच करीब चार साल से प्रेम प्रसंग चल रहा था। प्रेमवती के बच्चे बड़े हो गए थे और वह विरोध कर रहे थे, जिसके चलते प्रेमवती हारून से अपना पीछा छुड़ाना चाहती थी और हारून के पास प्रेमवती के करीब डेढ़ लाख रुपए और डेढ़ लाख की कीमती की चांदी थी। हारून पैसे और चांदी को वापस नहीं कर रहा था। प्रेमिका प्रेमवती अपने प्रेमी हारून से पीछा छुड़ाना चाहती थी। प्रेमवती ने हारून से पीछा छुड़ाने के लिए प्लान के तहत उर्मिला सेवा सदन में शराब और बियर पी थी। फिर उसके बाद रात्रि में ही शराब पीने के बाद महिला प्रेमवती निवासी तसई थाना कठूमर जिला अलवर ने अपने प्रेमी हारून निवासी तसई थाना कठूमर की तौलिया से गला दबाकर हत्या कर दी। उर्मिला सेवा सदन का गेट बंद होने की वजह से महिला रात को वहां से निकल नहीं पाई तो उसने सुबह का इंतजार किया। सुबह होते ही महिला प्रेमवती मौके से फरार हो गई। शक होने के बाद उर्मिला सेवा सदन के कर्मचारियों ने देखा कि हारून का शव बेड पर पड़ा हुआ है तो उन्होंने पुलिस को सूचना दी, जिसके बाद पुलिस फरार महिला की तलाश में जुट गई थी। शुक्रवार को थाना गोवर्धन पुलिस ने अपने प्रेमी की गला दबाकर हत्या करने वाली आरोपी महिला प्रेमवती को गांव गाठोली के पास से गिरफ्तार कर लिया।
16 तारीख को उर्मिला सेवा सदन के एक कमरे में एक अज्ञात व्यक्ति का शव मिला था। पुलिस द्वारा तत्काल मौके पर पहुंचकर मृतक की बॉडी को पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया और जानकारी की गई, जिससे पता चला कि ये व्यक्ति एक महिला प्रेमवती के साथ वहां पर एक दिन पहले आकर के रुका था, जो कि अलवर साइड की रहने वाली है। पूछताछ में ये भी सामने आया कि ये महिला इसी व्यक्ति के साथ पहले भी तीन चार बार यहाँ पर आकर के रुक चुकी हैं। और चीज़ों को डेवलप करते हुए जब इस महिला को से पूछताछ की गई है तो बात निकल के आई है कि ये महिला विडो है और ये जो मृतक है इसका नाम हारून है, ये एक ही गांव के रहने वाले हैं। इनमें भी काफ़ी सालों से प्रेम प्रसंग चल रहा था।
वहीं एसएसपी ने बताया कि आरोपी महिला प्रेमवती ने अपने प्रेमी से पीछा छुड़ाने के लिए और पैसों के लेन देन को लेकर अपने प्रेमी हारून की तौलिया से गला दबाकर हत्या कर दी थी। प्रेमी प्रेमिका ने दोनों ने 15 दिसंबर को गोवर्धन की उर्मिला सेवा सदन में रूम बुक किया था, जिसके बाद दोनों ने बैठकर शराब और बियर का सेवन किया था। शराब अधिक पीने के कारण हारून बेहोशी की हालत में हो गया था। मौका पाते ही प्रेमवती ने हारून के गले में तौलिया डालकर हारून को मौत के घाट उतार दिया था। वहीं आरोपी महिला को थाना गोवर्धन पुलिस ने गांव गाठोली के पास से गिरफ्तार कर जेल भेज दिया। INBCN NEWS के लिए मथुरा से अजय ठाकुर की रिपोर्ट।